हेलो दोस्तों, welcome back to my channel easy recipes with Deepika Sharma. आज मैं आप लोगों के लिए सुपर टेस्टी और क्रिस्पी karela की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो karela तो आपने बहुत बार खाया होगा और बहुत लोगों को पसंद भी होता है, बहुत ज़्यादा पसंद होता है और बहुत लोगों को नहीं भी पसंद होता है। तो एक बार मेरी रेसिपी से आप karela खा लेंगे तो आपको ज़रूर ही पसंद आएगा। तो चलिए बनाते हैं karela. Karela बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम karela ले लिया है, जिसकी मैं ऊपर से थोड़ी-थोड़ी सी स्किन निकाल दूंगी। बहुत ज़्यादा इसको छीलना नहीं है, बस हल्का सा इसकी थोड़ी सी स्किन निकालनी है। तो इस तरीके से देखिए, हल्की हल्की सी स्किन इसकी निकाल दी है मैंने ऊपर की, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कड़वी होती है। तो कुछ इस तरीके से करेले हो चुके हैं हमारे स्किन निकालने के बाद। तो अब इसको हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से गोल-गोल पीसेस में मैंने कट कर लिया है। तो सारे करेले मैंने इस तरीके से कट कर लिए हैं। अब क्या करना है कि हमें इन करेलों पे नमक लगाना है। तो ये थोड़ा सा नमक मैंने कटोरी में लिया है और इस पर इस तरीके से हम नमक लगा देंगे, पूरे करेले में स्प्रेड कर देंगे और अच्छे से मिला देंगे। इससे क्या होता है कि करेले का जो कड़वापन है वो अच्छे से निकल जाता है। तो 5-10 मिनट के लिए इसको हम अलग रख देंगे। तो इससे क्या होगा कि करेले में से कड़वा पानी जो निकलेगा वो अलग हो जाएगा और काफ़ी हद तक करे, करेले का कड़वापन निकल जाएगा। तो इसको साइड में हम 10 मिनट के लिए रख देते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं। आप देखिए ये साइड में ये पानी बहुत सारा निकला है इसका, तो ये एकदम कड़वा पानी होता है। तो इसको फेंक देते हैं और जो करेले हैं इसको हम एक कुकर में निकाल लेते हैं। तो करेले मैंने कुकर में निकाल लिए हैं और ये पानी अलग हटा दिया है। तो अब हमें चाहिए इसके लिए 2 बड़े प्याज, जिसको मैंने बारीक काट लिया है। तो प्याज इसमें थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है। साथ ही साथ इसमें जाएगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 2 चम्मच धनिया पाउडर और 1.5 चम्मच सौंफ का पाउडर और साथ ही साथ आधा चम्मच इसमें नमक जाएगा और 1 चम्मच जाएगा इसमें मैंगो पाउडर यानी कि पिसी हुई खटाई। अब जाएगा इसमें बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट्स जो कि मुझे बहुत पसंद है, तो मैं इसमें डालूँगी 1 चम्मच, छोटा चम्मच चीनी। तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो ये चीनी को स्किप कर सकते हैं, मगर मैं आपको प्रेफर करूँगी कि आप चीनी को स्किप मत कीजिएगा, इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो ये चौथाई कप मैंने पानी लिया है, इसका आधा पानी मैं इसमें डाल दूँगी। लगभग 2 बड़े चम्मच इसमें पानी मैंने डाला है ताकि अच्छे से सीटी आ जाए इसमें और करेले हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो बहुत ज़्यादा पानी इसमें हमें नहीं डालना है। तो दो एक सीटी इसमें ले ली है मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो करेले हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं।
अब हम इसको अलग रख देते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है। अब इस पैन में जाएगा एक चौथाई कप ऑयल। ऑयल थोड़ा इसमें ज़्यादा ही लगता है क्योंकि हमें इन करेलों को थोड़ा ज़्यादा क्रिस्पी क्रिस्पी बनाना है तो थोड़ा सा ज़्यादा मैंने ऑयल का यूज़ किया है। आप चाहें तो थोड़ा कम ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर। तो इसमें चौथाई चम्मच जाएगा हींग। अब इसमें जो हमने करेले उबाले थे, karela और ये मसाले सारे, तो इसको हम तेल में डाल के अच्छे से भून लेंगे। तो है ना कितनी आसान रेसिपी, बहुत आसान रेसिपी है। आप इस तरीके से एक बार करेले बनाकर देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और खाने में बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेंगे। तो इसको भूनने में लगभग आठ से दस मिनट लग जाते हैं लो टू मीडियम फ्लेम पे, और इसको बीच-बीच में चलाते रहिए ताकि ये नीचे से जले नहीं। तो ये करेले हमारे अच्छे से भून चुके हैं, तो गैस को ऑफ़ कर देते हैं हम। अब हम हमारे करेले बिल्कुल रेडी हैं सर्व करने के लिए। तो I hope मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो जल्द ही मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और शेयर करिए। और अब अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल पाएँ। जल्दी मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।